जय हिंद दोस्तों, मैं सुनील रोशन स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel physical education arena में। दोस्तों, हम आज बात करेंगे फिजिकल एजुकेशन की history of physical education topic के ऊपर, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके बीपीएससी, EMRS और HTET के एग्ज़ाम के लिए। यहाँ से आपको मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे इस टॉपिक से, क्योंकि ये काफ़ी लंबा टॉपिक है, काफ़ी मिक्स वेरिएंट टाइप का टॉपिक है, ठीक है। तो आज हम यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं और ये लगभग 250 से ऊपर के 250 प्लस क्वेश्चंस, 250 प्लस क्वेश्चंस होंगे दोस्तों आपके सामने, ठीक है। और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मेरे को नहीं लगता कि इस सीरीज़ को देखने के बाद आपको हिस्ट्री ऑफ फिजिकल एजुकेशन को और कहीं से पढ़ने की ज़रूरत पड़ेगी। लगभग लगभग सारे क्वेश्चंस मैंने यहाँ पर कवर अप किए हैं दोस्तों, ठीक है। फटाफट से सेशन को शेयर कर दीजिए और जल्दी से वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज की क्वेश्चन सीरीज़। आपके सामने पहला पॉइंट है यहाँ पर दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर आज मैंने मल्टीपल क्वेश्चंस नहीं रखे हैं और क्योंकि एक नोट्स के प्रकार में भी आपका काम करेगी, इसका pdf मैं आपको अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, जो कि telegram channel के लिंक पे मिलेगा आपको, ठीक है। तो पहला पॉइंट है यहाँ पर दोस्तों, शारीरिक शिक्षा को राष्ट्रीय स्तर पर विकसित करने का उत्तरदायित्व किसका है दोस्तों? Whose responsibility is to develop physical education at the national level. तो वो जो दायित्व है दोस्तों किसका है? हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट यानी केंद्र सरकार का होता है, ठीक है। केंद्र सरकार का रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि शारीरिक शिक्षा को राष्ट्रीय स्तर पर डेवलप किया जाए, उसको विकसित किया जाए, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं दोस्तों, खेलों और शारीरिक शिक्षा को लोकप्रिय करने का योगदान किस मंत्रालय का है? Which ministry contributes to popularise sports and physical education. तो वो हमारा मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का है दोस्तों, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का योगदान क्या होता है कि खेलों और शारीरिक शिक्षा को लोकप्रिय करना, उसको पॉपुलर करना दोस्तों। ये किस, इसमें किसका मेनली योगदान होता है? हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का होता है, शिक्षा मंत्रालय का होता है, ठीक है। अगला पॉइंट हमारा, शारीरिक शिक्षा परामर्श बोर्ड को किस स्तर पर बनाया गया है दोस्तों? At what level is the physical education counselling board is created. तो ये हमारा नेशनल लेवल पर है दोस्तों, राष्ट्रीय स्तर पर, ठीक है। अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि परामर्श बोर्ड किस स्तर पर बनाया गया फिजिकल एजुकेशन का काउंसलिंग बोर्ड जो होता है हमारा वो नेशनल लेवल पर बनाया जाता है, ठीक है। अगला पॉइंट है हमारा, शारीरिक शिक्षा परामर्श बोर्ड को बनाने का उद्देश्य क्या है दोस्तों? What is the purpose of setting up the physical education counselling board. तो इसका जो मेन पर्पस होता है दोस्तों, शारीरिक शिक्षा को लोकप्रिय बनाना, यानी इसको पॉपुलर करना, ठीक है। यहाँ से भी आपके क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है दोस्तों, यहीं से आपके क्वेश्चन बनने वाले हैं, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कह रहा हूँ, इससे बाहर आपको कुछ नहीं पढ़ने की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। चलिए अगली स्लाइड पे चलते हैं। अगली स्लाइड हमारी कह रही है दोस्तों, पहला पॉइंट है इसमें, शारीरिक शिक्षा परामर्श बोर्ड में किसका प्रतिनिधित्व किया जाता है? Who is represented in the physical education counselling board. तो ये करता है सभी राज्यों के, ठीक है, ऑल स्टेट्स, ठीक है। जो शारीरिक शिक्षा परामर्श बोर्ड होता है इसमें सभी राज्यों का प्रतिनिधित्व किया जाता है दोस्तों, ओके।
नेक्स्ट पॉइंट है, सबसे पहले Y M C A college of physical education की स्थापना भारत में कहाँ की गई? तो where was the Y M C A college of physical education established in India? तो वो हमारा चेन्नई में, मद्रास में था, ठीक है। Y M C A means Young Man Christian Association college of physical education, ठीक है। सबसे पहले स्टैब्लिश कहाँ हुआ? चेन्नई में हुआ। फिर बात करते हैं Y M C A college of physical education की स्थापना सर्वप्रथम भारत में किस सन में हुई दोस्तों? In which year was the Y M C A college of physical education first established in India? तो वो हमारा 1920 में चेन्नई में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Lakshmibai national physical education, sorry, Lakshmi Bai national college of physical education की स्थापना कहाँ और कब की गई दोस्तों? Where and when was Lakshmi Bai national college of physical education establish? तो ग्वालियर 1957 में, उन्नीस सौ सत्तावन में ग्वालियर में आपका L N I P, Lakshmibai national institute of physical education, इसको शॉर्ट में एल एन आई पी भी बोलते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ या अगली स्लाइड पे हम चलते हैं दोस्तों। तो अगली स्लाइड कह रही है आपसे, Lakshmibai national college of physical education के प्रथम प्राचार्य बनने का सौभाग्य किसे प्राप्त हुआ दोस्तों? Who got the privilege of becoming the first principal of L N C P E? P M Joseph. कौन थे दोस्तों वो? पी एम जोसेफ ही थे जो physical education Lakshmibai national college of physical education के प्रथम प्रिंसिपल बने थे, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आता है आपके पेपर में। Christian college of physical education Lucknow को कब स्थापित किया गया? When was the Christian college of physical education Lucknow established? 1932, ठीक है। कॉलेज ऑफ फिजिकल एजुकेशन जो लखनऊ का है क्रिश्चियन कॉलेज, वो 1932 में स्टैब्लिश हुआ। अखिल भारतीय खेल काउंसिल के सर्वप्रथम अध्यक्ष किसे बनाया गया दोस्तों? Who was made the first president of All India Sports Council? यहाँ पर आप आएंगे, ऑल इंडिया स्पोर्ट्स काउंसिल के पहले प्रेसिडेंट कौन थे दोस्तों? तो जनरल के एम करियप्पा, ठीक है। कौन थे? जनरल के एम करियप्पा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ऑल इंडिया स्पोर्ट्स काउंसिल के जो फर्स्ट प्रेसिडेंट थे वो आपके जनरल के एम करियप्पा थे। सर दोराबजी टाटा का देहांत किस सन में हुआ था दोस्तों? In which year did Dorabji Tata's died? 1932। Okay, अगले स्लाइड पे चलते हैं। अगली स्लाइड है हमारी, अखिल भारतीय खेलकूद परिषद की स्थापना कहाँ हुई? Most important question, where was the All India Sports Council establish? That is Patiala. तो अखिल भारतीय खेल परिषद की स्थापना कहाँ हुई थी दोस्तों? पटियाला में हुई थी, ठीक है। स्वतंत्रता के बाद पंजाब स्टेट ओलंपिक एसोसिएशन के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? Who was the first president of Punjab State Olympic Association after independence? तो वो थे हमारे जीडी सोंधी। जीडी सोंधी जो थे स्वतंत्रता के बाद पंजाब स्टेट ओलंपिक एसोसिएशन के प्रथम अध्यक्ष बने थे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, राष्ट्रीय खेल फेडरेशन के पदाधिकारियों का चुनाव कितने वर्ष बाद होते थे? After how many years were the office bearers of the National sports federation elected? तो आठ वर्ष के बाद, ठीक है। राष्ट्रीय खेल फेडरेशन के जो पदाधिकारियों का चुनाव पहले जो होता था वो कितने वर्ष बाद होता था? आठ वर्ष बाद होता था, ठीक है। अभी शायद चार वर्ष हो गया है, फिर भी आठ वर्ष ही है शायद, I think so. यदि किसी फेडरेशन में झगड़ा विवाद हो जाता है तो उसका समाधान किसके द्वारा किया जाता है? If a dispute arises in federation it is resolved by. किसी फेडरेशन में अगर झगड़ा हो जाए या विवाद हो जाए तो उसका समाधान किसके द्वारा होगा? वो होगा दोस्तों अखिल भारतीय खेल समिति एवं भारतीय ओलंपिक समिति के द्वारा। All India Sports Committee and Indian Olympic Committee के द्वारा ही उनका समाधान किया जाता है अगर किसी फेडरेशन में आपस, आपस में झगड़ा या विवाद हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन कह रहा है जिम्नास्टिक फेडरेशन ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई दोस्तों? When was the Gymnastic Federation of India established? In 1951। 1951 में दोस्तों जिम्नास्टिक फेडरेशन ऑफ इंडिया की स्थापना की गई। National Rifle Association of India को कब बनाया गया दोस्तों? When was the National Rifle Association of India formed? तो ये भी आपकी उन्नीस सौ इक्यावन में ही बनी थी। ये दोनों ही चीज़ें आपकी उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी, ठीक है। जिम्नास्टिक फेडरेशन ऑफ इंडिया और नेशनल राइफल एसोसिएशन इन 1951 में दोनों इस्टेब्लिश्ड हुई, ठीक है। फिर बात करते हैं National Cycle Federation of India की स्थापना कब हुई? When was the National Cycling Federation of India establish? तो वो 1946 में हुई दोस्तों। Okay, All India Billiards Association को कब बनाया गया? When was the All India Billiards Association form? That is 1926, 1926 में आपका ऑल इंडिया बिलियर्ड्स एसोसिएशन बनाया गया दोस्तों। ओके, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। अगली स्लाइड है आपसे कह रही है कबड्डी फेडरेशन ऑफ इंडिया को कब बनाया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैक्सिमम नंबर ऑफ पेपर्स में आपके आए हैं। When was the Kabaddi Federation of India formed? तो इन 1950, ठीक है, 1950 में आपका कबड्डी फेडरेशन ऑफ इंडिया बनाया गया। School Games Federation of India यानी कि एस जी एफ आई, ठीक है, एस जी एफ आई इसका शॉर्ट फॉर्म होता है। School Games Federation of India की स्थापना कब हुई? When was the School Federation of India, ये School Games Federation of India establish in 1954, ठीक है, उन्नीस सौ चौवन में स्कूल फेडरेशन ऑफ इंडिया की स्थापना हुई। Inter University Board of Sports की स्थापना कब हुई दोस्तों? When was the Inter University Board of Sports establish? तो वो 1925 में हुई दोस्तों। जो इंटर यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, है ना, अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ के बीच में, तो वो 1925 से स्टार्ट हुई, इनका बोर्ड जो गठित हुआ 1925 में इनका बोर्ड गठित हुआ, ठीक है। अ, सर्विस स्पोर्ट्स कंट्रोल बोर्ड का पुनर्गठन कब किया गया, दोबारा कब स्टैब्लिश किया गया? When was the Service Sports Control Board reconstituted? तो 1947 में रिकॉन्स्टिट्यूट किया गया दोस्तों सर्विस स्पोर्ट्स कंट्रोल बोर्ड, ठीक है।
अगली स्लाइड पे चलते हैं। अगली स्लाइड आपसे कह रही है All India Police Sports Control Board का गठन कब किया गया? When was the All India Police Sports Control Board form? 1965। Important question है दोस्तों ये। 1965 में आपका All India Police Sports Control Board form किया गया, ठीक है। नेक्स्ट है Netaji Subhash National Institute of physic National Institute of Sports कहाँ स्थित है? Where is Netaji Subhash National Institute of Sports located? N S N I S की बात हो रही है दोस्तों, तो वो आपका कहाँ पर है? पटियाला में, ठीक है। Netaji Subhash National Institute of Sports कहाँ पर लोकेटेड है? पटियाला में लोकेटेड है। इनके फुल फॉर्म ज़रूर रिमेंबर कर लीजिएगा। नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान की स्थापना पटियाला में किसने की थी दोस्तों? Netaji Subhash National Institute of Sports was establish in Patiala by Shri K L Shrimali, ठीक है। किसने की थी? के एल श्रीमाली ने की थी। श्रीमाली याद रखिएगा, के एल श्रीमाली जी ने नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान पटियाला की स्थापना की थी, ठीक है। नेक्स्ट है नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान का संचालन किसके द्वारा किया जाता है? Netaji Subhash National Institute of Sports is run by whom? तो ये किया जाता है दोस्तों स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया, ठीक है, भारतीय खेल प्राधिकरण यानी कि साई के द्वारा इसका संचालन किया जाता है आपका एन एस एन आई एस का। ओके, यहाँ से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्लाइड है दोस्तों, यहाँ से आपके क्वेश्चन बनने के हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड की बात करता हूँ। अगली स्लाइड है हमारी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी में विजेता टीम को कितनी धनराशि दी जाती है? How much money is given to the winning team in Maulana Abul Kalam Azad trophy? तो वो पंद्रह लाख रुपए दी जाती है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, ठीक है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी में पंद्रह लाख रुपए की धनराशि दी जाती है। अखिल भारतीय खेल कूद परिषद की प्रथम शाखा किस सन में बनाई गई? In which year the first branch of All India Sports Council was formed in Bangalore? 1978, 1978 में दोस्तों अखिल भारतीय खेलकूद परिषद की प्रथम शाखा बेंगलुरु में बनाई गई, ठीक है। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि कहाँ बनाई गई प्रथम शाखा इसकी अखिल भारतीय खेलकूद परिषद की, तो वो आपकी बेंगलोर में बनाई गई या बेंगलुरु में, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आपका राष्ट्रीय शारीरिक फिटनेस कार्यक्रम का शुभारंभ किस सन में किया गया? In which year was the national physical fitness programme launch? तो 1959 में, उन्नीस सौ उनसठ में दोस्तों राष्ट्रीय शारीरिक फिटनेस कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया। नेक्स्ट पॉइंट है किस विश्वविद्यालय में या किस विश्वविद्यालय को स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी ऑफ इंडिया कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, which university is known as sports university of India? That is Lakshmibai National Institute of Physical Education, L N I P को हम आ, क्या बोलते हैं? स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी ऑफ इंडिया बोलते हैं। ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हो तो अगली स्लाइड है हमारी दोस्तों, किस ओलंपिक में पहली बार डोपिंग के खिलाफ शपथ दिलाई गई थी? In which Olympics the oath against doping was administered for the exam time? तो 2000 के सिडनी ओलंपिक में पहली बार दोस्तों डोपिंग के खिलाफ शपथ दिलाई गई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। मैंने क्यों बोला कि काफ़ी लेंदी सिलेबस हो जाता है ये वाला। हिस्ट्री ऑफ फिजिकल एजुकेशन को लोग नॉर्मली लेते हैं, बट यहाँ से आपकी क्या है ना, मैक्सिमम ईयर, सन और इन्हीं सब पॉइंट से लेकर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो इसमें लोग अक्सर फंस जाते हैं। और ये लगभग सारे टॉपिक्स को हिस्ट्री ऑफ फिजिकल एजुकेशन को मैंने यहाँ से कवर किया है, आपको कहीं बाहर से पढ़ने की ज़रूरत नहीं। इसको अगर आपने पढ़ लिया तो मेरे अकॉर्डिंग जहाँ तक मैं समझ पा रहा हूँ कि 18 से 20 क्वेश्चन आपके यहीं से आने वाले हैं, इसी टॉपिक से, ठीक है। इसके बाद आपका एनाटॉमी फिजियोलॉजी से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट एक दो दिन में आपको उसकी कंप्लीट मैराथन ला दूंगा, बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, भारतीय ओलंपिक संघ आईओए में उपाध्यक्ष के पद कितने होते हैं? What are the post of vice presidents in Indian Olympic Association? IOA में उपाध्यक्ष के कितने पद होते हैं दोस्तों? नाइन, नौ पद होते हैं उपाध्यक्ष के आईओए में, ठीक है। आईओए का फुल फॉर्म क्या होता है? इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन, ठीक है। भारत पहली बार कला प्रतियोगिता को किस ओलंपिक में सम्मिलित किया गया? Art competition was included in which Olympic for the first time? तो 1928 के एम्स्टर्डम ओलंपिक में दोस्तों पहली बार क्या किया गया था? कला प्रतियोगिता को सम्मिलित किया गया था। पेंटिंग ड्राइंग को किस वर्ष ओलंपिक पुरस्कार में बाहर कर दिया गया? इन विच, देखो शामिल कब किया गया? 1928 में। बाहर कब किया गया? In which year was the painting drawing excluded in the Olympic awards? That is 1949, ठीक है। उन्नीस सौ उनचास में बाहर किया गया, 1928 में सम्मिलित किया गया। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। अगला पॉइंट है हमारा स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी कि साई का दक्षिणी केंद्र का मुख्यालय कहाँ पर है दोस्तों? Where is the headquarters of the Sports Authority of India southern centre? तो वो कहाँ पर है दोस्तों? बेंगलुरु में है या बैंगलोर में। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है केंद्रीय सलाहकार, सॉरी केंद्रीय सरकार फिजिकल एजुकेशनल कमेटी जिसको ताराचंद कमेटी कहा जाता है उसको कब बनाया गया दोस्तों? When was the central government physical education committee called Tarachand committee form 1948, 1948 में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट पॉइंट है नेशनल डिसिप्लिन स्कीम कब बनाई गई दोस्तों? When was the national discipline scheme started? That is 1954, उन्नीस सौ चौवन में नेशनल डिसिप्लिन स्कीम बनाई गई, एनडीएस, ध्यान रखना। इसके फुल फॉर्म भी पूछे जाते हैं आपसे, ठीक है, एनडीएस। राजकुमारी अमृत कौर और कोचिंग स्कीम कब प्रारंभ की गई? अमृत कौर कोचिंग स्कीम कब प्रारंभ की गई? When was the Rajkumari Amrit Kaur coaching scheme started? 1953। Important question है, 1953। नेक्स्ट पॉइंट है, उससे पहले मैं एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ दोस्तों आपको, जिसका आंसर आप कमेंट में करके देंगे कि राजकुमारी अमृत कौर जो थी, ठीक है, वो किस, उनका मेजर इवेंट क्या था, वो किस गेम की खिलाड़ी थी, इसका आंसर आप कमेंट करके बताइए मेरे को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पायोली एक्सप्रेस किस महिला खिलाड़ी को कहा जाता है? Which female player is called Payyoli Express? तो वो पीटी उषा को कहा जाता है, ठीक है। पीटी उषा, पायोली एक्सप्रेस, बहुत से exams में क्वेश्चन पूछा गया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यायाम विशारद कब प्रारंभ किया गया? When was the Vyayam Visharad started? तो 1924 में। ओके, कुंजरू समिति की स्थापना कब हुई? एक और important question, in which year was the Kunzru committee establish? तो 1959 में आपकी कुंजरू समिति स्टैब्लिश की गई। किस काल में योगा का जन्म हुआ दोस्तों? In which period yoga was born? तो वो आपके वैदिक पीरियड में या वैदिक काल में योग का जन्म हुआ, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। अगला पॉइंट है हमारा, रामायण और महाभारत किस काल में हुए? In which period Ramayana and Mahabharata take place? तो महाकाव्य काल, एपिक पीरियड बोला जाता है इसको, ठीक है। महाकाव्य काल में विद्यालय को क्या कहा जाता था दोस्तों? What was the school called in epic period? तो गुरुकुल सुना होगा आपने, ठीक है, गुरुकुल बोला जाता था महाकाव्य काल में, यानी कि आपका रामायण और महाभारत काल में क्या था, गुरुकुल बोला जाता था, जहाँ विद्यालय, विद्यालयों को। किस काल में शारीरिक शिक्षा को शारीरिक शारीरिक शिक्षा को शारीरिक रूप से स्वस्थ रखने के लिए पढ़ाया जाता था? In which period physical education was taught to keep physically fit? Nalanda काल में, ठीक है। नालंदा पीरियड में आपका फिजिकल एजुकेशन जो था वो फिजिकली फिट रहने के लिए पढ़ाया जाता था, ठीक है। किस काल को राजाओं ने योग पर प्रतिबंध लगा दिया? किस काल के राजाओं ने योग पर प्रतिबंध लगाया? Which period kings banned yoga? तो मुस्लिम काल में जो था योगा पर राजाओं ने बैन लगा दिया था। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। अगला पॉइंट है हमारा दोस्तों, मुस्लिम काल में कौन सा राजा चौगान खेलते हुए मारा गया या मर गया था? Which king died while playing Chaugan during Muslim period? Qutubuddin Aibak, ठीक है। कुतुबुद्दीन ऐबक जो था वो चौगान, चौगान खेलते हुए मर गया था और चौगान ही आज की डेट में पोलो के रूप में जाना जाता है दोस्तों, ठीक है। वाई एम सी ए की स्थापना चेन्नई में कब, किसने और कब की? तो who establish Y M C A in Chennai when? H C Buck ने वाई एम सी ए की स्थापना की दोस्तों 1920 में, ठीक है। एच सी बक ने 1920 में वाई एम सी ए की स्थापना की, यानी Young Man Christian Association of Christian of Christian Association की जो स्थापना थी वो एच सी बक ने 1920 में करी। एच वी पी एम की स्थापना कब और किसने की? Who founded H V P M and when? तो वैद्य ब्रदर्स ने 1914 में की, ठीक है। 1914 में एच वी पी एम की स्थापना वैद्य ब्रदर्स ने की। एच वी पी एम का फुल फॉर्म होता है दोस्तों हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल, ये भी फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल। एच वी पी एम ने 5 सप्ताह का समर कोर्स युवाओं के लिए किस सन में शुरू किया दोस्तों? In which year H V P M started a 5 week summer course for the youth? 1924 में, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। अगला पॉइंट है दोस्तों हमारा, Central Advisory Board of Physical Education and Recreation की स्थापना कब की गई? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। When was the Central Advisory Board of Physical Education and Recreation? 1950, 1950 में Central Advisory Board of Physical Education and Recreation की स्थापना की गई। लखनऊ क्रिश्चियन कॉलेज की स्थापना कब हुई दोस्तों? अभी क्लियर कर दिया, 1932 में हुई थी। कांदीवली मुंबई शारीरिक शिक्षण संस्थान की स्थापना कब हुई? When was the Institute of Physical Education established in Kandivali Mumbai? 1938। HVPM ने पहली बार ओलंपिक में व्यायाम का प्रदर्शन कब और कहाँ किया गया? ठीक है, HVPM को एक मौका मिला था ओलंपिक में व्यायाम का प्रदर्शन करने के लिए, तो वो कब और कहाँ था? When and where did HVPM perform exercise for the first time in the Olympics? That is 1936 Berlin Olympic. ठीक है, 1936 के बर्लिन ओलंपिक में HVPM को ओलंपिक में व्यायाम प्रदर्शन का मौका मिला था। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। All India Council of Sports की स्थापना कब हुई दोस्तों? All India Council of Sports 1954 में स्टैब्लिश हुआ। आई ए आई सी एस, ए आई सी एस के पहले चेयरमैन कौन थे जिनकी शुरुआत का श्रेय जाता है, जिन्हें इसकी शुरुआत का श्रेय जाता है? Who was the first chairman of A I C S is also credit credited for its beginning? Maulana Abul Kalam Azad. ठीक है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। ओके, नेक्स्ट है, कौन सी शाखा भारत सरकार को अर्जुन अवार्ड तथा द्रोणाचार्य अवार्ड के लिए खिलाड़ियों की लिस्ट देती है दोस्तों? Which branch of sports given the list of players of Arjun Award and Dronacharya Award to the government of India? तो वो ही ए आई सी एस होती है दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, एडहॉक इंक्वायरी कमेटी की स्थापना कब हुई और इसके चेयरमैन कौन थे? Where was the ad hoc inquiry committee established and who was its chairman? तो 1958 पटियाला, और चेयरमैन कौन थे? नरेंद्र यादव यादवेंद्र सिंह। ठीक है, 1958 पटियाला में किंग नरेंद्र यादवेंद्र सिंह जो थे वो एडहॉक इंक्वायरी कमेटी की उन्होंने क्या थे, उसके चेयरमैन थे, और इसकी स्थापना जो हुई थी 1958 में हुई थी। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। अगला पॉइंट है हमारा, कौल कपूर कमेटी किन दो महत्वपूर्ण व्यक्तियों को नियुक्त किया गया था? Which two important persons were appointed in Kaul Kapoor committee? तो एम के कौल और एम एन कपूर, ये दो व्यक्ति थे जिन्हें नियुक्त किया गया था कौल कपूर कमेटी में। ओके, कौल कपूर कमेटी में अपना कार्य कब शुरू किया गया था? When did the Kaul Kapoor committee starts its work? 1960 Rome Olympic में कौल कपूर कमेटी ने अपना वर्क स्टार्ट किया था। कुंजरू कमेटी की स्थापना कब हुई तथा इसके पहले चेयरमैन कौन थे दोस्तों? When was the Kunzru committee established and who was the first chairman? तो 1959 हृदयनाथ कुंजरू, हृदयनाथ कुंजरू जी 1959 ठीक है, इसके पहले चेयरमैन थे, उन्नीस सौ उनसठ में इसकी स्थापना हुई थी। अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी किस सन में शुरू हुई दोस्तों? 1956-57 में। Abul Kalam Azad trophy started in which year? 1956-57। Next point की तरफ चलते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एनसीसी की शुरुआत कब और किसने की? ठीक है, when and who started NCC? तो 1948 में हृदयनाथ कुंजरू ने एनसीसी की शुरुआत की, नेशनल कैडेट कॉर्प्स। ठीक है, फुल फॉर्म भी इंपॉर्टेंट है। नेशनल फिजिकल एफिशिएंसी ड्राइव की शुरुआत कब हुई दोस्तों? When was the national physical efficiency drive started? 1959 में। एनएसएस की शुरुआत कब हुई? When was NSS started? 1969। National service scheme 1969 में स्टार्ट हुई दोस्तों। ठीक है, Netaji Subhash national institute of sports की शुरुआत कब हुई? 1961 में। ठीक है, एनएसएनआईएस की जो शुरुआत हुई वो आपकी 1961 में हुई, 1961। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा किसने शुरू की दोस्तों? हु स्टार्टेड फिजिकल एजुकेशन? तो फ्रेडरिक जॉन। ठीक है, शारीरिक शिक्षा की जो शुरुआत की थी फ्रेडरिक जॉन ने। स्नाइप्स का साई में विलय कब हुआ दोस्तों? When was Snipes merged with SAI? 1987 में। एलसीपीई ग्वालियर के संस्थापक आचार्य कौन थे? एलसीपीई के who was the founder of Acharya of Gwalior? L, ठीक है, पीएम जोसेफ थे। वाईएमसी की स्थापना कब हुई दोस्तों? अभी क्लियर किया था, 1920 में स्टेब्लिश्ड हुआ था। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, राजकुमारी अमृत कौर किस खेल की सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी थे? मैंने कमेंट करने के लिए बोला था आपको, तो राजकुमारी वो किसका था? अमृत कौर का ही तो था। Rajkumari Amrit Kaur was the best player of which sports? Tennis की खिलाड़ी थी। ठीक है, और कौन सा काल प्राचीन भारतवर्ष में वैदिक काल माना जाता था? क्वेश्चन घुमा के भी पूछ सकता है, तो यहाँ पर सन से है। Which period is considered as Vedic period in ancient India? तो 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व, 1500 बीसी टू 600 बीसी। ठीक है, किस जर्मनी, किसने जर्मनी में टर्नवेरियन आंदोलन की शुरुआत की? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये। ठीक है, टर्नवेरियन आंदोलन। Who started the Turnverein movement in Germany? Friedrich Ludwig Jahn ने। ठीक है, कौन सी मानव की सांस्कृतिक धरोहर है? Which is the cultural heritage of man? तो स्पोर्ट्स हमारा सांस्कृतिक धरोहर है। ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। अगली स्लाइड है हमारी, शारीरिक शिक्षा की आवश्यकता है, फिजिकल एजुकेशन इज रिक्वायर्ड लोगों के आम स्वास्थ्य में सुधार के लिए। ठीक है, improving the general health of physique of the people. Bharat में मनोरंजन आंदोलन की शुरुआत किसने की दोस्तों? Who started entertainment movement of India? तो प्रोफेसर जी डी सोंधी ने एंटरटेनमेंट मूवमेंट ऑफ इंडिया की शुरुआत की भारत में मनोरंजन आंदोलन की। किसने कहा मनोरंजन गति का विषय है न कि भावुकता का? एक डेफिनेशन है, who said entertainment is a matter of speed not emotion? तो ये कहा था जोसेफ ली ने। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये।
प्राणियों के संरक्षण, वृद्धि एवं विकास के लिए खेल कूद बहुत ही महत्वपूर्ण है, यह किसने कहा? Sports is a very important for the protection, growth and development of animals, who said? McDougall के शब्द हैं दोस्तों ये, ठीक है। ये डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, मैक्सिमम नंबर ऑफ exams में पूछी गई हैं, इसलिए इनको आप कायदे से प्रिपेयर करिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, जॉसम विलियम्स ने किस वर्ष YMCA की स्थापना की? In which year was the YMCA found by George William, sorry Joseph William बोल दिया था, जॉर्ज विलियम्स, 1844, ठीक है। राष्ट्रीय खेल नीति का प्रारंभ हुआ कब हुआ? National sports policy started in 1984, ठीक है, 1984 में नेशनल स्पोर्ट्स पॉलिसी प्रारंभ हुई। YMCA college of physical education के प्रथम प्रिंसिपल कौन थे दोस्तों? Who was the first principal of YMCA college of physical education? तो वो हमारे एच सी बक थे। भारतीय शिक्षा आयोग द्वारा शारीरिक शिक्षा को मान्यता दी गई। Physical education was recognised by the Indian Education Commission. तो 1882 में भारतीय शिक्षा आयोग को शारीरिक शिक्षा को मान्यता दे दी गई। भारत, भारत शिक्षा आयोग द्वारा, भारतीय शिक्षा आयोग द्वारा आपके शारीरिक शिक्षा को मान्यता दी गई 1882 में। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, मुर्गी का मुकाबला कबूतरों को उड़ाने तथा जादूगरी जैसे खेलों को किस काल में बढ़ावा मिला दोस्तों? In which period games like hen fighting, pigeon flying and magic got a boost? तो मुस्लिम काल में, मुस्लिम पीरियड में इन खेलों को ज़्यादा बढ़ावा मिला। विजडन पत्रिका का प्रकाशन कब हुआ दोस्तों? When did Wisden magazine begin to publish? 1864। ये कि स्पोर्ट्स की पत्रिका है दोस्तों, काफ़ी बड़ी, ठीक है। 1864 में इसका आरंभ, प्रकाशन स्टार्ट हुआ। शिक्षा में शारीरिक शिक्षा के महत्व की शुरुआत कब से मानी जाती है? The importance of physical education in education is concern to have started since 18वीं शताब्दी के आसपास इसकी शुरुआत मानी जाती है, ठीक है। शिक्षा में शारीरिक शिक्षा के महत्व की शुरुआत। एनसीसी की स्थापना कब की गई? 1948, अभी हमने क्लियर किया था इसको। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, गीता पढ़ने की अपेक्षा फुटबॉल खेलने से आत्मज्ञान की प्राप्ति ज़्यादा सुगमता से होगी, यह उक्ति है किसकी? Enlightenment will be achieved more easily by playing football than by reading Gita is the saying Swami Vivekananda के कथन है दोस्तों। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार ये आपके पेपर्स में आ चुका है। भारत में खुले प्रथम शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय का क्या नाम है? The name of first physical education college open in India, तो वो आपका Y M C A college of physical education Madras यानी कि चेन्नई, ठीक है। ये पहला आपका फिजिकल एजुकेशन का कॉलेज था, महाविद्यालय था, ठीक है। स्पोर्ट्स म्यूजियम अवस्थित है, कहाँ पर लोकेटेड है? Sports museum is located Patiala में लोकेटेड है, ठीक है। शारीरिक शिक्षा की कक्षा में सबसे महत्वपूर्ण वस्तु क्या है? What is the most important item in a physical education class? तो वो हमारा इंपॉर्टेंट है आपकी फील्ड, आपका मैदान। ग्राउंड ही नहीं होगा तो फिर फिजिकल एजुकेशन क्लास का क्या महत्व हो गया, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, Christian college of physical education Lucknow की स्थापना हुई थी। सेम वही क्वेश्चन फिर से आएगा, कोई बात नहीं। तो कहाँ कब हुई थी? 1932। फिर आपका आ जाता है school games federation of India की स्थापना कब हुई थी? 1954 में स्टैब्लिश हुआ था। किस संस्था द्वारा व्यावसायिक शारीरिक शिक्षा के पाठ्यक्रमों को मान्यता दी जाती है? दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, which institution recognise vocational physical education courses? तो वो एनसीटीई के द्वारा मान्यता दी जाती है। एनसीटीई का फुल फॉर्म क्या होता है कमेंट करके बताएंगे आप। भारत में किस वर्ष शारीरिक शिक्षा विद्यालय की स्थापना हुई थी? केंद्रीय विद्यालय के क्वेश्चन में एनसीटीई का फुल फॉर्म बहुत बार पूछा गया है दोस्तों, ठीक है, इसीलिए आपसे पूछा मैंने, कमेंट करके बताइए। In which year the university of physical education was established in India? So 1920, ठीक है। भारत में शारीरिक शिक्षा विश्वविद्यालय की स्थापना जो हुई थी 1920 में हुई। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। अगला पॉइंट हमारा, भारत में शारीरिक शिक्षा को किसने शुरू किया था? तो who started physical education in India? तो एच सी बक, ठीक है। लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शिक्षा संस्थान कब प्रारंभ हुआ? उन्नीस सौ सत्तावन में, ठीक है। When was the Lakshmibai National Institute of Physical Education started? 1957। Bharat में शारीरिक शिक्षा का विकास कब से प्रारंभ हुआ? When did the development of physical education started in India? तो वो आपका अंग्रेजी काल से हुआ, अंग्रेजी शासन काल से, फ्रॉम ब्रिटिश रूल से, ओके। भारत सरकार ने उन्नीस सौ उनसठ में कुंजरू समिति का गठन किस लिए किया था? For what did government of India set up the Kunzru committee in 1959? तो वो किया था दोस्तों शारीरिक स्वच्छता एवं चरित्र निर्माण आदि योजनाओं के परीक्षण के लिए कुंजरू समिति का निर्माण उन्नीस सौ उनसठ में भारत सरकार ने किया था। To test scheme for physical hygiene and character building, और भी बहुत से थे लेकिन मेनली पॉइंट यही था इसका। नेक्स्ट है हमारा उन्नीस सौ सत्तावन में Lakshmibai college of physical education Gwalior ने किस प्रकार की नवीन शिक्षक प्रशिक्षण पाठ्यक्रम की शुरुआत की? Which type of new teaching training course was started by Lakshmibai college of physical education Gwalior in 1957? तो तीन माह का शारीरिक शिक्षा स्नातक पाठ्यक्रम, तीन वर्ष है, सॉरी माह बोल दिया हमने, थ्री तीन ईयर का शारीरिक शिक्षा स्नातक पाठ्यक्रम बीपीई, ठीक है, three years bachelor of physical education course BPE किया था। कमेंट करके बताना जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं उसमें से बैचलर ऑफ फिजिकल एजुकेशन का कोर्स किसने किया कि बीपीई। मैंने भी अपना physical education BP, BPEd, MPEd से ही कंप्लीट किया है, तो आप बताएंगे कि इस, आप लोगों में से कितने लोगों ने बीपीई कोर्स किया है। बहुत ही मज़ेदार कोर्स है ये, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, शारीरिक शिक्षा का राष्ट्रीय योजना 1956 का गठन किसके द्वारा किया गया था? The national plan of physical education 1956 was constituted by शारीरिक शिक्षा एवं मनोरंजन के राष्ट्रीय सलाहकार बोर्ड ने शारीरिक शिक्षा का राष्ट्रीय योजना 1956 का गठन किया, ठीक है। National advisory board of physical education के द्वारा ही शारीरिक शिक्षा की राष्ट्रीय योजना 1956 का गठन किया गया। कितने राज रीजनल समिति द्वारा national council of teacher education कार्य करता है? How many regional committees does the national council of physical sorry national council of teacher education work? तो चार रीजनल कमेटी द्वारा ये वर्क करता है, कार्य करता है। इसका शॉर्ट फॉर्म होता है एन सी टी ई, ठीक है। इसका भी फुल फॉर्म पूछता है, एन सी टी ई का फुल फॉर्म क्या होता है? National council of teacher education, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, Lakshmibai college of physical education कहाँ स्थित है दोस्तों? तो ग्वालियर में स्थित है। जर्मनी के महान शारीरिक शिक्षाविद जॉन बर्नार्ड बेसडो ने जिस स्कूल की स्थापना की उसका क्या नाम था? In the the name of school which was founded by the great German physical educationist John Bernard Basedow, तो वो आपका था फिलेंथ्रोपिनम, ठीक है। फिलेंथ्रोपिनम उस स्कूल का नाम था, फिलेंथ्रोपिनम, जिसको कि जॉन बर्नार्ड बेसडो ने स्थापना की थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा में खेल प्रणाली को लाने का श्रेय किसको है? कॉल्डवेल कुक, ठीक है। Who is created for introducing sports system in an education, तो कॉल्डवेल कुक को जाता है। नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान पटियाला में कब शुरू हुआ? तो फुल इसकी जो डेट है वो सात मई उन्नीस सौ इकसठ, ठीक है। उन्नीस सौ इकसठ तो हमें याद ही रहता है, सात मई भी आपको रख लेना है, ऑप्शन में डाल सकता है आपके। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, प्लेटो किसके पितामह के रूप में संबंधित है? Plato is related at the parental grandfather of आदर्शवाद, ठीक है। प्लेटो को किसका ग्रैंडफादर बोला जाता है? आदर्शवाद का, आइडियलिज्म का। किसने कहा बाधाओं को आप को रोकना नहीं चाहिए, यदि आप एक दीवार से टकरा जाते हैं तो मुड़कर हार ना माने, उसे कैसे चढ़ना है या सोचें और अंजाम दें या उस पर विजय पाए। ये कथन किसका है दोस्तों? Who said obstacles shouldn't stop you, if you hit a wall don't give up, think about how to climb, do it और कन्क्वर इट. तो माइकल जॉर्डन के ये शब्द हैं दोस्तों। माइकल जॉर्डन किस गेम से संबंधित है कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। उसके शूज़ बड़े फेमस है, जॉर्डन के शूज़ जो आप देखे होंगे आपने, ठीक है। तो ये किस गेम से संबंधित है जल्दी से बताएंगे कमेंट करके। टेलीविज़न पर पहली बार अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कौन से ओलंपिक का प्रसारण किया गया? Important question, which Olympic was televised internationally for the for the first time? तो 1960 का जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक था, 1960 समर ओलंपिक्स टेलीविज़न पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहली बार प्रसारण किया गया था टेलीविज़न पर, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, आईओए में कितने उपाध्यक्ष होते हैं? अभी हमने क्लियर किया था कितने उपाध्यक्ष होते हैं प्रेसिडेंट्स ऑफ आईओए में 9 होते हैं। आईओए के कितने कार्यकारी सदस्य होते हैं? टोटल 10 होते हैं दोस्तों। How many executive members does IOA have? 10। शारीरिक शिक्षा शिक्षक का विचार कहाँ से भारत में पहुंचा? फॉर From where did the idea of physical education teacher reach India? England से, ठीक है। किस स्थान पर प्राचीन ग्लैडिएटर मुकाबला आयोजित होता था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। At which place the ancient gladiator combat was held? तो रोम में होता था दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, सैद्धांतिक रूप से नेताजी सुभाष चंद्र राष्ट्रीय खेल संस्थान है। Theoretically Netaji Subhash Chandra National Institute of Sports is, तो खेल का शैक्षिक केंद्र माना जाता है, सैद्धांतिक रूप से स्पोर्ट्स एजुकेशनल सेंटर माना जाता है, ठीक है। भारत की पहली कौन सी संस्था थी जिसने देशी शारीरिक शिक्षा के उद्देश्य को आगे बढ़ाया? Which was the first institution of India to further the cause of indigenous physical education? तो वो थे हमारे हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल, जो कि अमरावती में है, ठीक है। एच वी पी एम कहाँ लोकेटेड है? अमरावती, और हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, खेल प्रतिभा खोज यानी स्कॉलरशिप योजना की शीर्ष संस्था है। Which is an apex institution of sports talent search scholarship scheme? तो वो हमारी साई है, ठीक है। उन्नीस सौ तिरपन में भारत की पहल, भारत में पहली बार किसने खेल प्रशिक्षण की योजना सामने रखी? Who first put from the scheme of sports training in India 1953? तो वो हमारी राजकुमारी अमृत कौर थी, ठीक है, टेनिस की खिलाड़ी थी। अगले पॉइंट पे चलते हैं। भारत में कोच बनने के लिए न्यूनतम अर्हता क्या है? What is the minimum qualification become a coach in India? तो वो एन एस एन आई इसका डिप्लोमा है दोस्तों, ठीक है। किसने सबसे पहले स्कूलों में आधुनिक शारीरिक शिक्षण शुरुआत करने की पहल की? Who was the first to initiate the introduction of modern physical education school? तो नेशनल फिटनेस कॉर्प्स, ठीक है, N F C, national fitness corps ने उन्नीस सौ पैंसठ और छाछठ में शारीरिक, आधुनिक शारीरिक शिक्षण शुरुआत करने की पहल की थी स्कूल्स के अंदर। National physical efficiency drive N P E D की स्थापना 1959। एन पी ई डी याद रखिएगा, इसका फुल फॉर्म पूछता है, सन तो इसका बहुत कम पूछता है, बट इसके फुल फॉर्म ज़रूर पूछे जाते हैं आपसे, ठीक है। तो इसका फुल फॉर्म होता है national physical efficiency drive, N P E D का। A I E U, association of Indian universities की स्थापना कब हुई दोस्तों? Establishment of A I U, association of Indian universities, तो 1925 में हुई दोस्तों, ठीक है। अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। All India council of sports की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ चौवन में, चौवन में हुई। Establishment of India council of sports 1954। Indian hockey federation की स्थापना कब हुई दोस्तों? Establishment of Indian hockey federation 1928 में हुई, ठीक है। हॉकी फेडरेशन ध्यान रखिएगा, हॉकी जो फेडरेशन था इंडियन का वो 1927 में हुआ। इंडियन पोलो एसोसिएशन की स्थापना कब हुई? Establishment of Indian Polo Association तो 1892 में। कबड्डी फेडरेशन ऑफ इंडिया अभी हमने डिस्कस किया था पीछे, 1950 में हुआ था, ठीक है। अगला पॉइंट है हमारा दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ भी हमने चेक कर लिया था, उन्नीस सौ इक्यावन में हुई। भारतीय भारोत्तोलन संघ की स्थापना, establishment of Indian weight lifting federation, weight lifting federation India की जो थी उसका गठन कब हुआ था? 1935 में हुआ था। Amateur athletic federation of India की स्थापना मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ये क्वेश्चन आपका आता है। Establishment of amateur athletic federation of India तो 1946 में, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत में सबसे पहले शारीरिक शिक्षा का स्नातकोत्तर कोर्स किस वर्ष में शुरू किया गया? In which year was the first post graduate course in physical education started in India? तो 1963 में। और ये जो पॉइंट है ना दोस्तों, amateur athletic federation of India, ये फुल फॉर्म याद कर लीजिएगा, स्पेलिंग्स इसमें बहुत से लोगों की गलत होती है जिसकी वजह से वो आंसर गलत हो जाता है, ठीक है, इसका फुल फॉर्म पूछा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, नेशनल फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ उनसठ में हुई। नेशनल फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट जो था 1959 में स्टार्ट हुआ। अमृत कौर कोचिंग स्कीम की शुरुआत 1953 में हुई। एल एन सी पी ई की स्थापना कब हुई? 1957 में। Advisory board of physical education का गठन कब हुआ? Constitution, constitution of advisory board of physical education 1950। Okay, next point है, इतिहास के दौरान राजपूत राजाओं और राजकुमारों को किसका बहुत शौक हुआ करता था? During history Rajput kings and princess were very fond of, तो शिकार खेलने का, हंटिंग का बहुत शौक था। Government college of physical education Patiala की स्थापना कब हुई दोस्तों? Government college of physical education Patiala 1958 में। Y M C A college of physical education Madras 1920 discuss कर चुके हैं। लखनऊ क्रिश्चियन कॉलेज 1932 डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा दोस्तों, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है यहाँ पर, शारीरिक शिक्षा के आधार को इसके द्वारा मजबूत बनाया जाता है। The base of physical education is strengthened by, तो साइंटिफिक फैक्ट के जरिए या वैज्ञानिक तथ्यों के जरिए इसके आधार को मजबूत बनाया जाता है फिजिकल एजुकेशन के। शारीरिक शिक्षा के सिद्धांत किस पर ज़्यादा आधारित है? On what is the theory of physical education based more? प्रक्रिया से संबंधित वैज्ञानिक नियम, साइंटिफिक रूल्स ऑफ प्रोसेस पर ज़्यादा आधारित है शारीरिक शिक्षा के जो प्रिंसिपल्स हैं, जो सिद्धांत हैं उसके, ठीक है। खेल माना जाता है, द गेम सपोज्डली निरुद्देश कार्य, पर्पसलेस वर्क, ठीक है, पर्पसलेस वर्क माना जाता है खेल। ताराचंद कमेटी की स्थापना कब हुई? 1948 में हुई। Establishment of Tarachand committee is 1948। Next है क्वेश्चन हमारा, शारीरिक शिक्षा और मनोरंजन के की केंद्रीय सलाहकार समिति की स्थापना कब हुई दोस्तों? 1948 में हुई। अखिल भारतीय खेल परिषद की स्थापना, establishment of All India Sports Council in 1954। Ad hoc समिति की स्थापना भी डिस्कस की हमने 1958 में, establishment of ad hoc committee 1958। National discipline scheme की स्थापना 1954, ये आपके रिवीजन के तौर पे चल रहा है, यहाँ पे मैंने पॉइंट्स डाल दिए ताकि रिवीजन भी हो जाए।
ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट हमारा नेशनल फिटनेस कॉर्प्स की स्थापना 1956। ठीक है, एन एस एन आई एस की स्थापना कब हुई, कहाँ पर हुई? पटियाला में। ठीक है, कहाँ पर लोकेटेड है? पटियाला में। साई का मुख्यालय कहाँ पर दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है, तो where is the headquarters of SAI located? Delhi. ठीक है, वाई एम सी की स्थापना कहाँ हुई थी? चेन्नई में हुई थी। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, एथलीट शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई थी? Where did the word athlete originate? तो एथेंस से हुई थी। ठीक है, एथलीट शब्द की उत्पत्ति। Y M C A college of Madras का उद्देश्य क्या था दोस्तों? What was the main objective of Y M C A college Madras? शारीरिक शिक्षा को बढ़ावा देना, promotion of physical education. US में शारीरिक शिक्षा, स्वास्थ्य व मनोरंजन के क्षेत्र में निम्न संस्था है। USA has the following organisations in the field of physical education, health and recreation, तो वो है आपकी हापर्ड है। ठीक है, कौन सी है? आपर्ड। आपर्ड का फुल फॉर्म भी याद रखना है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, American Alliance for Health Physical Education Recreation and Dance. ठीक है, भारतीय शिक्षा आयोग की शुरुआत कब हुई? 1982 में। Indian Education Commission started in 1982। यहाँ से एक दो क्वेश्चन आने की संभावना है दोस्तों आपकी। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, श्री हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल स्थित है कहाँ पर? अमरावती में। ठीक है, एच वी पी एम कहाँ पर लोकेटेड है? अमरावती में। श्री हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल is located at Amravati. Rajkumari Amrit Kaur योजना कोचिंग योजना कहाँ आरंभ हुई दोस्तों? Where was the Rajkumari Amrit Kaur coaching scheme started? तो पटियाला में हुई। ठीक है, उन्नीस सौ तिरपन में पटियाला में। राष्ट्रीय अनुशासन योजना कब आरंभ हुआ दोस्तों? When was the national discipline plan started? तो इन 1954। सिंधु घाटी सभ्यता काल में क्या प्रसिद्ध था? वे what was the famous during the Indus Valley civilization period? तो डांस फेमस था दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता में। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, वैदिक काल में क्या प्रसिद्ध था? What was the famous of Vedic period? तो सूर्य नमस्कार काफ़ी फेमस था दोस्तों वैदिक पीरियड में। प्रारंभिक हिंदू काल में क्या प्रसिद्ध था? What was the famous in early Hindu period? तो नाटक और उत्सव, ड्रामा एंड फेस्ट जो था वो आपका अर्ली हिंदू पीरियड में, प्रारंभिक हिंदू काल में काफ़ी फेमस हुआ करता था। उत्तरकालीन हिंदू काल में क्या प्रसिद्ध था? तो धनुर्विद्या। What was the famous in later Hindu period? That is archery, धनुर्विद्या। प्रकृति के पास बच्चे को विकसित करने का किसकी तुलना में कोई बेहतर तरीका नहीं है? Nature has no better way to develop a child thought sports. ठीक है, प्रकृति के पास बच्चों को विकसित करने का किसकी तुलना में कोई बेहतर तरीका नहीं, तो खेल की तुलना में कोई बेहतर तरीका नहीं हो सकता। ठीक है, अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। अगला पॉइंट है हमारा, भारत में शारीरिक सॉरी भारत में शारीरिक शिक्षा अध्यापकों का प्रशिक्षण कब शुरू हुआ? When did training of physical education teacher starts in India 1920। Bharat शारीरिक शारीरिक शिक्षा की आधुनिक विचारधारा शुरुआत हुई थी। जो भारत की शारीरिक शिक्षा की आधुनिक विचारधारा की शुरुआत कब हुई थी? The modern ideology of physical education was started by 19वीं शताब्दी के आखिरी दशक में, in the last decade of the nineteen century. भारतीय विश्वविद्यालय संघ यानी ए आई यू का मूलभूत कार्य क्या है दोस्तों? The basic function of association of Indian universities A I U is अंतर विश्वविद्यालय प्रतियोगिताओं का नियोजन करना, ठीक है। इनका जो मेन मूलभूत कार्य था planning after planning inter university competitions, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत सरकार द्वारा national plan of physical education किस वर्ष प्रकाशित हुआ? In which year the national plan of physical education was published by the government of India 1956 में। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा दोस्तों, कौल कपूर कमेटी ने अपना कार्य कब शुरू किया दोस्तों? तो रोम ओलंपिक 1960 में। NSS national service scheme 1969। When was the NSS service scheme started? NSS started 1969। Germany में स्कूल ऑफ जिम्नास्टिक की स्थापना कब हुई दोस्तों? की गई, किसके द्वारा की गई? एडोल्फ स्पाइस के द्वारा, ठीक है। The schools of gymnastic was founded in Germany by Adolf Spiess. Sweden में शारीरिक शिक्षा की स्थापना के पीछे कौन जिम्मेदार है? Who is the person responsible behind establishment of physical education in Sweden? Sir Henrik Ling ने, ठीक है। सर हेनरिक लिंग जिम्मेदार हैं किसके? स्वीडन में शारीरिक शिक्षा की स्थापना के लिए। अगला पॉइंट है हमारा, 1961 में इंडियन बॉय स्काउट एसोसिएशन की स्थापना किसने की? Who founded Indian boy scout association in 1916? तो एनी बेसेंट ने, ठीक है, एनी बेसेंट, ओके, किसने की थी? एनी बेसेंट ने। प्राचीन रोमन लोग की सनक के लिए जाने थे, किसकी सनक के लिए जाने, जाने जाते थे? Ancient Romans were known for the whims of gladi gladiatorial प्रतियोगिता के लिए, ठीक है, ग्लैडिएटोरियल कंपटीशन के लिए बहुत ही ज़्यादा वो आ, सनक, मतलब बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट उनका रहता था इस प्रतियोगिता को के लिए, बहुत एकदम सनक ही जाते थे समझ लीजिए, है ना। शहर ओलंपिया डैश में स्थित है। The the city of Olympia is located in यूनान में, ठीक है। प्राचीन ओलंपिक किस प्रतिस्पर्धा से शुरू हुआ? Which with which competition did the ancient Olympics begin? तो रथ की दौड़ से ही शुरू हुआ था। हमारा जो प्राचीन ओलंपिक खेल होते थे उसमें सबसे पहले जो इवेंट होते थे वो होते थे चैरियट रेसिंग होती थी, रथ की दौड़ ही केवल वहाँ पर होती थी दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रमंडल देशों में कौन सा खेल सबसे अधिक खेला जाता है? Which sports is played the most Commonwealth countries? तो क्रिकेट सबसे ज़्यादा खेला जाता है दोस्तों, ठीक है। उन तीन प्रमुख पहलुओं का नाम बताइए जिसमें एक वास्तविक रूप से अनुकूलित शारीरिक शिक्षा के लिए सामान्य शारीरिक शिक्षा कार्यक्रम में संशोधन की आवश्यकता होती है। The name name the three major aspects in which realistically adapted physical education requires modification in the general physical education program. तो सामग्री, कार्यप्रणाली और शिक्षा के तीन इंपॉर्टेंट पहलू हैं दोस्तों, मटेरियल्स, मेथोडोलॉजी एंड टीचर्स, ठीक है। अनुकूलित शारीरिक शिक्षा के लिए तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, शारीरिक शिक्षाविद जिन्हें 19वीं शताब्दी में संयुक्त राज्य अमेरिका में मानव विज्ञान में अग्रणी माना जाता था। Physical educationalist who considered a pioneer in anthropology in the United States of America in nineteen century, तो एडवर्ड हिचकॉक को माना जाता था, ठीक है दोस्तों। तो अगले पॉइंट पे चलते हैं हम। अगला पॉइंट है, प्राचीन विश्वविद्यालयों तक्षशिला और नालंदा में लोकप्रिय जोरदार अभ्यास वाली गतिविधियों का नाम दे, ठीक है। The name the sports activities popular in vigorously participated practised in the ancient universities of Takshashila and Nalanda. तो उसमें तैराकी, तलवारबाजी, तीरंदाजी, कुश्ती, ठीक है। मोस्ट तो इसमें आर्चरी था, बट ये सारे भी इसके साथ में, ठीक है। Swimming, fencing, archery and wrestling. संयुक्त राज्य अमेरिका में 20वीं शताब्दी के एक नए युग की शुरुआत का प्रतीक था। In the United State of twentieth century mark the beginning of a new era. शारीरिक फिटनेस, ठीक है। शारीरिक फिटनेस जो था वो संयुक्त राज्य अमेरिका में 20वीं शताब्दी का एक नए युग की शुरुआत का प्रतीक था। प्राचीन ग्रीकों ने अपनी शिक्षा को पूर्ण माना और इसमें निम्न शामिल थे। The ancient Greeks considered their education complete included नैतिकता, सौंदर्य शास्त्र, गणित और एथलेटिक्स, ठीक है। Ethics, aesthetics, mathematics and athletics, okay, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं दोस्तों बहुत ही ज़्यादा। फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो यार, जो और जितने भी दोस्त मेरे इस चैनल पर नए यार, प्लीज़ वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाओ, क्योंकि आने वाली क्लासेस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगी, ठीक है। ऐसी इंपॉर्टेंट क्लास मैं आपके लिए लाता रहता हूँ, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट हमारा, सात साल की उम्र में युवा एथेनियन लड़कों ने पेलेस्ट्रा में प्रवेश किया जो एक लोकप्रिय था। At the age of seven young Athenian boys entered the Palaestra, a popular one. कुश्ती के लिए, कुश्ती स्कूल के लिए पेलेस्ट्रा जाना जाता था दोस्तों, ठीक है। ग्रीक इतिहास के बाद एथेनियन काल की सबसे उत्कृष्ट विशेषता थी। The most outstanding feature of the later Athenian period Athenian period of Greek history was तो बौद्धिकता, ठीक है, इंटेलिजेंस सबसे ज़्यादा अच्छी विशेषता मानी जाती थी उसकी। लोक विद्यालय शारीरिक शिक्षा के क्षेत्र में क्रांति लाने के सहायक थे कौन? Folk schools were instrumental in beginning revolution in the field of physical education. तो डेनमार्क जो था वो लोक फोक स्कूल्स उसने स्टैब्लिश किए थे शारीरिक शिक्षा शारीरिक शिक्षा के क्षेत्र में क्रांति लाने के लिए, ठीक है। उन दो देशों के नाम बताइए जिन्होंने जिम्नास्टिक को आकार दिया है जिस तरह से यह आज प्रचलित है, यानी मॉडर्न जिम्नास्टिक की बात हो रही है। The name of two countries that have shaped gymnastic is practice today, तो नॉर्वे, स्वीडन, नॉर्वे और स्वीडन की वजह से ही आज मॉडर्न ओलंप क्या जिम्नास्टिक का आधार बन पाया है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा दोस्तों, एक व्यक्तिगत एथलीट या टीम को किसी भी अंतर्राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए एक साथ दो निकायों में किसके संरक्षण की आवश्यकता होती है? In an individual athlete और team requires the protection of which of the two bodies simultaneously to participate in any international sporting event. तो वो भारतीय ओलंपिक संघ और संबंधित राष्ट्रीय खेल महासंघों की जरूरत पड़ती है, ठीक है। Indian Olympic Association and respective national sports federations, इनकी ज़रूरत पड़ती है एक व्यक्तिगत एथलीट या टीम को, ठीक है। प्रसिद्ध चीनी यात्री हेन सोंग नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन करने के लिए आए थे, यानी सातवीं शताब्दी में ज्ञान प्राप्त करते हैं। The famous Chinese traveller Hiuen Tsang came to study Nalanda universities, attains enlightenment enlightenment in the seventh century, योग शास्त्र की शिक्षा ग्रहण करने के लिए आए थे। सोचिए कितने पुराने टाइम पे भारत कितना पॉपुलर था योग के लिए, और आज की डेट में फिजिकल एजुकेशन और इन सारी चीज़ों की कोई वैल्यू ही देखा जाए तो काफ़ी पीछे होता जा रहा है हमारा फिजिकल एजुकेशन। कोई बात नहीं, हम लोग मिलके आगे बढ़ाएंगे जॉब लेने के बाद, ठीक है। आप सब नेक्स्ट पॉइंट है, कौन सा यूरोपीय शारीरिक शिक्षा शास्त्री था जिसने सही शारीरिक मुद्रा के विकास पर गंभीरता से ध्यान दिया? Which European physical educationalist paid serious attention to the development of correct body posture? तो पर हेनरिक लिंग ने, ठीक है। प्राचीन ओलंपिक खेलों में एक लोकप्रिय युवा खेल जिसे पैनक्रेशन कहा जाता था, वो किसका संयोजन माना जाता था? A popular youth sport in the ancient Olympic Games called pankration was considered to be combination of मुक्केबाजी और कुश्ती का मिक्स जो होता है उसी को पेनक्रिएशन बोला जाता है, ठीक है। Boxing and wrestling. Important question है, ये पूछता है आपके हिस्ट्री में, ठीक है। प्राचीन ओलंपिक खेलों में पेंटाथलॉन का गठन करने वाले खेल की स्पर्धाओं के नाम बताइए। जो प्राचीन ओलंपिक थे उसमें पेंटाथलॉन इवेंट होती थी, खेल प्रतियोगिता, उसमें कौन-कौन से इवेंट होते थे? The name of sporting event considered pentathlon in the ancient Olympic Games? तो डिस्कस थ्रो हो गया, भाला फेंक, लंबी कूद, दौड़ना और कुश्ती, ये पांच इवेंट होते थे पेंटाथलॉन में। Discus throw, javelin throw, long jump, running and wrestling. Okay, next point है हमारा दोस्तों, 1900 में पेरिस में होने वाली, होने वाले ओलंपिक खेलों में महिला खिलाड़ियों ने पहली बार किन दो स्पर्धाओं में भाग लिया था? In which two events did women's players compete for the first time in at the 1900 Olympic Games in Paris? तो टेनिस और गोल्फ में पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। किस भार, किस वर्ष भारत का राष्ट्रगान पहली बार ओलंपिक में बजाया गया था दोस्तों? In which year the national anthem of India was played for the, uh, first time in Olympics? तो 1948 में। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के पहले अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? The first president of International Olympic Committee Demetrius Vikolas थे वो, ठीक है। प्राचीन ग्रीस में आकाश का देवता, in ancient Greece where is the, uh, were the sky god, आकाश का देवता किसे कहा जाता था? एंशिएंट ग्रीस में जीएस को कहा जाता था, गॉड ज्यूस या गॉड जीएस, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, प्रलेखित इतिहास के अनुसार द प्रिंस सिद्धार्थ गौतम यानी कि गौतम बुद्ध एक निपुण थे। According to documented history the prince Siddharth Gautam, Gautam Buddha was accomplished, तो आ-, आर्चर, सारथी और हैमर थ्रोअर, ठीक है, इसके रूप में प्रसिद्ध थे, निपुण थे। Archer, carry, uh, charioteer and hammer thrower, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, 19वीं शताब्दी के अधिकांश पारंपरिक मनोरंजन यानी खेल, पारंपरिक खेल सिद्धांत काफ़ी हद तक इससे प्रभावित थे। Most of the traditional entertainment sports theories of the ninetieth century were largely influenced by, तो चार्ल्स डार्विन का अस्तित्व के लिए संघर्ष का जो सिद्धांत था इससे काफ़ी ज़्यादा प्रभावित थे उन्नीसवीं शताब्दी के, 19वीं शताब्दी में, ठीक है। Charles Darwin struggles for exercise theory. प्राचीन काल में एथेनियन शारीरिक शिक्षा की तीन प्रमुख बातों पर, किन तीन प्रमुख बातों पर केंद्रित था? Athenian physical education in ancient times focused on three main things, सौंदर्य शास्त्र, सौंदर्य शास्त्र, एथलेटिक्स और बुद्धि, ठीक है, इन तीन चीज़ों पर आधारित था। Aesthetics, athletics and intelligence. Okay, next point है हमारा दोस्तों, प्राचीन ग्रीस में समुद्र का देवता कौन था? Who was the god of the sea in ancient Greece? तो वो थे हमारे पोसेडियन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्राचीन ग्रीस में, अ, एस्क्लेपियस थे। Who was the Asclepius in ancient Greece? तो उपचार के देवता, ठीक है, गॉड ऑफ हीलिंग कहे जाते थे एस्क्लेपियस। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार पाने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? Who was the person, first person to receive Rajiv Gandhi Khel Ratna award? तो वो विश्वनाथन आनंद थे। ओलंपिक के छल्ले संकेत देते हैं, डू ओलंपिक रिंग्स सिग्निफाई? पांच महाद्वीपों के संकेत देते हैं, फाइव कंटिनेंट्स के, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, भगवान अपोलो के सम्मान में कौन से खेल आयोजित किए गए थे? What games were held in honour of the god Apollo? तो वो थे पाइथियन गेम्स या पीथियन गेम्स, ठीक है। इतिहास में एक समय स्वीडिश जिम्नास्टिक को स्वीडिश भी कहा जाता था। At one time history Swedish gymnastic were also called Swedish तो मूवमेंट मूवमेंट क्योर कहा जाता था। क्या कहा जाता था? मूवमेंट क्योर। किसने जीवित शिक्षा गतिविधि के रूप में शारीरिक शिक्षा के लिए महत्वपूर्ण सिद्धांतों का योगदान दिया? Who has contributed the important principles given for physical education living learning activity? तो चार्ल्स डार्विन ने, ठीक है, चार्ल्स डार्विन जो थे उन्होंने कहा जीवित शिक्षा गतिविधि के रूप में शारीरिक शिक्षा के लिए महत्वपूर्ण सिद्धांतों का योगदान दिया इन्होंने, ठीक है। अगला पॉइंट है हमारा दोस्तों, किस दार्शनिक अवधारणा को भौतिकवाद के रूप में भी जाना जाता है? Which philosophical concept it also known as materialism? प्रकृतिवाद, नेचुरलिज्म। प्राचीन ओलंपिक खेलों पर प्राचीन प्रकृतिवाद यानी नेचुरलिज्म को बोला जाता था, ठीक है। प्राचीन ओलंपिक खेलों पर किस सम्राट द्वारा प्रतिबंध लगाया गया था? Ancient Olympic Games were banned by which emperor? Theodosius के द्वारा बैन लगा दिया गया था आपके एंशिएंट ओलंपिक्स को। शिक्षा का आदर्शवादी दर्शन समर्थन करता है। What does the idealistic philosophy of education support? नैतिक विचार, एथिकल कंसंट्रेशन पे जो कंसिडरेशन पे जो आपका है आदर्शवादी दर्शन समर्थन करता है, शिक्षा का जो आदर्शवादी दर्शन होता है, ठीक है। रोमन राजा ने अधिकारियों को रिश्वत देकर प्राचीन ओलंपिक में पुरस्कार जीते थे। Roman kings were won prizes in ancient Olympics by bribing officials. तो राजा नीरो ने ऐसा किया था दोस्तों, ठीक है, रिश्वत देने की कोशिश की थी। Okay, Roman Nero. Next point पे चलते हैं। अगला पॉइंट है हमारा, एक दार्शनिक जो जीवन में सत्य, सौंदर्य और अच्छाई को जानने का प्रयास करता है और साथ ही प्रकृति अपने विविध रूप में है। A philosopher who tries to know the truth, beauty and goodness in life as well as nature is one is various forms. तो आदर्शवादी ये आइडियलिस्ट के रूप में आता है। उन दो गतिविधियों को बताएँ जिनके साथ केन एच कपूर का नाम बहुत निकट से जुड़ा है। State the two activities with which can the name of H Cooper's closely associated with. तो फिटनेस आंदोलन और एरोबिक्स के साथ इनका बहुत ही निकट से नाम जुड़ा हुआ है, फिटनेस मूवमेंट एंड एरोबिक्स। कौन से ओलंपिक में सबसे पहले विजेताओं को स्वर्ण पदक दिए गए थे? In which Olympic were the first winner given gold medals? तो 1904 के सेंट लुइस ओलंपिक में गोल्ड मेडल देने की प्रथा शुरू की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, ओलंपिक ध्वज को पहली बार कब और कहाँ इस्तेमाल किया गया था दोस्तों? When and where was the Olympic flag first use? 1920 के एंटवर्प ओलंपिक में। भारतीय ओलंपिक संघ का गठन किस वर्ष में किया गया था दोस्तों? आईओ की स्थापना जो हुई थी वो आपकी 1927 में हुई थी, ठीक है। Indian Olympic Association was formed in which year? 1927।
अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है दोस्तों? Where is the headquarter of International Olympic Committee is located? That is Switzerland, Lausanne Switzerland में। ओके, किस एशियाई देश ने पहले राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी की? Which Asian country hosted the first Commonwealth Games? तो मलेशिया ने पहले कॉमनवेल्थ गेम्स की होस्टिंग की थी 1930 में। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, 2016 में आयोजित ओलंपिक खेलों में निम्नलिखित में से कौन से खेल शामिल किए गए थे? Which of the following sports were included in the Olympic Games held in 2016? तो roller sports and rugby union. ठीक है, भारतीय खेल प्राधिकरण साई का गठन कब किया गया था दोस्तों? उन्नीस सौ चौरासी में, 1984 में। Sports Authority of India SAI was formed in which year? 1984। Which Olympic what were the punishment to given cheaters in ancient Olympic? यानी कि प्राचीन ओलंपिक में चीटर्स को क्या सजा दी जा-, दी जाती थी? उन्हें कोड़ों से मारा जाता था, उन्हें कोड़ों से मारा जाता था। They were beaten with whips. ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों की अवधि क्या है? What is the duration of summer Olympic Games? तो 16 डेज का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। 16 दिन के ओलंपिक गेम्स आयोजित किए जाते हैं। ठीक है, अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। किस वर्ष में प्राचीन ओलंपिक खेलों पर प्रतिबंध लगा दिया गया था? In which year were ancient Olympic Games banned? तीन सौ तिरानवे ईस्वी एडी में बैन लगा दिया गया था। प्राचीन ग्रीस में ओगाक अगोक का मतलब क्या था दोस्तों? What did agoge means in ancient Greece? अग्रणी, मार्गदर्शन या प्रशिक्षण, यानी कि लीडिंग, गाइडिंग और ट्रेनिंग माना जाता था इन्हें। ठीक है, अगोक का जो मतलब था। प्राचीन ग्रीस में पलास्ट्रा किसके लिए प्रसिद्ध था? What was Palaestra famous for ancient Greece? तो एक कुश्ती का स्कूल था। पलास्ट्रा क्या था? एक प्रकार का रेसलिंग स्कूल था। ठीक है, it was a wrestling school. प्राचीन ग्रीस में डिडस्केलियम प्रसिद्ध था। प्राचीन ग्रीस में Didascalion, in ancient Greece Didascalium was famous for sangeet school, music school के लिए फेमस हुआ करते थे डिडस्केलियम जो थे। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है, किसने एथेंस के ज्वलंत मशाल को ओलंपिक खेलों की साइट पर ले जाने की प्रथा शुरू की? Who started the practice for carrying flaming torch from Athens to the site to the Olympic Games? तो एडोल्फ हिटलर ने ऐसा किया था। ठीक है, पहली बार शीतकालीन ओलंपिक किस वर्ष आयोजित किए गए थे? In which year were winter Olympic held for the first time? 1924 में पहली बार विंटर ओलंपिक गेम्स स्टार्ट किए गए थे। मेडिकल जिम्नास्टिक का प्रणेता कौन था दोस्तों? Who was the father of medical gymnastics? तो हिप्पोक्रेट्स थे। यूनानियों का मुख्य पेशा था। What was the main occupation of Greece? तो एग्रीकल्चर था, कृषि था दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, जन्म लेने वाले कमजोर बच्चों को मरने के लिए टाइग्रिस पर्वत पर छोड़ा जाता था। A weak child born was left the Mount Tigris to die. Sparta में ऐसा किया जाता था दोस्तों। ठीक है, ग्रीक में एथलीट शब्द का क्या अर्थ होता है? Who, what does the word athlete mean in Greek? तो धन निर्माता, मनी मेकर बोला जाता था। ठीक है, प्लेटो ने किस खेल में दक्षता अर्जित की थी दोस्तों? In which sports did Plato master? कुश्ती। आधुनिक ओलंपिक खेलों के जनक बीपी कोबर्टिन की मृत्यु किस वर्ष हुई दोस्तों? In which year BP Coubertin, Baron Pierre de Coubertin, the father of modern Olympic died 1937 में। मॉडर्न ओलंपिक के फादर कौन थे? बैरन पियरे डी कुबर्टिन, जो 1937 में इनकी डेथ हो गई दोस्तों।
ओलंपिक आदर्श वाक्य में साइटियस यानी सीटीएस शब्द का अर्थ क्या होता है? What does the word Citius in the Olympic motto mean? तो बहुत तेज, अधिक तेज या फास्ट। वह संस्था जो ओलंपिक खेलों में भारतीय टीमों की भागीदारी को नियंत्रित करती है। Which body regulates the participation of Indian teams in Olympic Games? तो आईओए है वह संस्था, ठीक है। ओलंपिक तैराकी में भारत ने पहली बार किस वर्ष भाग लिया? In which year did India participate for the first time in in Olympic swimming? 1988 में। किस देश ने पहले विशेष ओलंपिक की मेजबानी की थी दोस्तों? Which country hosted the first special Olympics? तो अमेरिका ने की थी। ओके, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। किसने सबसे पहले विभिन्न व्यायामों को वर्गीकृत किया? Who first classified the different exercises? तो एरिस्टोटल ने, ठीक है। और प्लेस्ट्रा, प्लेस्ट्रा, पैलेस्ट्रा और डिडस्केलियम कहाँ प्रसिद्ध थे दोस्तों? Where was the Palaestra and Didascalium famous? तो एथेंस में। शारीरिक शिक्षण के सिद्धांतों को पहले वर्णित किया किसने? एरिस्टोटल में। The principle of physical training were first described by Aristotle. Olympic में प्रति इवेंट कितने प्रविष्टियों की अनुमति होती है? How many entries are allowed per event in Olympics? तो तीन, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा दोस्तों, किस वर्ष में अंतरिम ओलंपिक आयोजित किए गए थे? In which year the interim Olympics were held? 1906। मिट्टी स्नान लोकप्रिय था कहाँ पर? Mud bath was popular in Athens में मड स्नान पॉपुलर था, मड बाथ। पहले आधुनिक ओलंपिक में कितने देशों ने भाग लिया था दोस्तों? How many countries are participated in the first modern Olympic? तो चौदह देशों ने भाग लिया था। ओलंपिक में हॉकी मैच पहली बार एस्ट्रोटर्फ पर कब आयोजित किए गए थे दोस्तों? When and where hockey matches are Olympics first held in AstroTurf? 1976 के मॉन्ट्रियल ओलंपिक में, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा दोस्तों, ओलंपिक आदर्श वाक्य को किसने गढ़ा? Who coined the Olympic motto? Henry Didon ने, ठीक है। किस देश ने स्वर्ण युग के रूप में शारीरिक शिक्षा का अनुभव किया? Which country experience the physical education as a golden age? प्राचीन ग्रीस, एंशिएंट ग्रीस ने। स्पार्टा शिक्षा का उद्देश्य उत्पादन करना था क्या? The aim of Spartan education was to produce योद्धा, वॉरियर्स बनाना था स्पार्टन्स का जो मेन एम था। इलियड और ओडिसी लिखे गए थे किसके द्वारा? Iliad and Odyssey were written by Homer के द्वारा लिखे गए थे दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, बॉडी ब्यूटीफुल का, बॉडी ब्यूटीफुल कहाँ का आदर्श था? Body beautiful was motto of यूनान यानी कि ग्रीक। शारीरिक शिक्षा के प्रत्येक नागरिक के लिए एक मौलिक अधिकार है जिसमें शामिल है। Physical education is a fundamental right for every citizen which includes, that is UNESCO charter में कहा गया है ऐसा, ठीक है। कौन ओलंपिक खेलों को बंद घोषित करता है? Who declares the Olympic Games closed? अध्यक्ष कहाँ का? आईओसी का जो प्रेसिडेंट होता है वो सेरेमनी को क्लोज करता है, ठीक है। ओलंपिक रिंग के रंगों को सही योजन, सही संयोजन का प्रतिनिधित्व करता है। The correct combination of colours of Olympic rings जो है नीला, पीला, काला, हरा, लाल है। पहले ब्लू आएगा, फिर येलो आएगा, फिर ब्लैक आएगा, फिर ग्रीन आएगा, फिर रेड आएगा। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, किस ओलंपिक खेलों की मेज़बानी, किसे ओलंपिक खेलों की मेज़बानी प्रदान की जाती है? Who is awarded to hosting the Olympic Games? तो शहर को या सिटी को, ठीक है। स्पार्टा खेलों के मैदान को कहा जाता था। The sports ground of Sparta was called Plantonists कहा जाता था। क्या कहा जाता था? प्लेंटोनिस्ट्स। ओके, रोम में लड़कों को प्रशिक्षण दिया जाता था उनके पिता द्वारा, ठीक है, उनके पिता द्वारा ही रोम में लड़कों को प्रशिक्षण दिया जाता था। In Rome boys were trained by his father. प्राचीन समय में तक्षशिला किसके लिए प्रसिद्ध था? तीरंदाजी, आर्चरी के लिए। What was the Takshashila famous for ancient Greeks? For archery. Okay, तो दोस्तों ये थे हमारे इंपॉर्टेंट लगभग 250 से ऊपर के क्वेश्चन, और मेरे को नहीं लगता हिस्ट्री में इससे ज़्यादा आपको पढ़ने की ज़रूरत है। इस वीडियो को कायदे से आप दो से तीन बार अगर देख लेते हैं ना तो आपके सारे पॉइंट्स क्लियर हो जाने हैं। और इसकी नोट्स बनाने के लिए इसका pdf मैं आपको अपने telegram channel पर प्रोवाइड करा दूंगा, जिसका लिंक आपको मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर मेरी मेहनत अच्छी लगी हो, ये वीडियो पसंद आई हो दोस्तों, तो प्लीज़ वीडियो पे एक लाइक और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा। साथ ही जो दोस्त इस चैनल पर नए हैं, प्लीज़ चैनल को subscribe करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम, फिजिकल एजुकेशन जिंदाबाद।